नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका INN24 में। बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
बिहार और झारखंड का आपराधिक गिरोह चढ़ा चतरा पुलिस के हत्थे। अंतर्राज्यीय लुटेरा गिरोह के विरुद्ध चतरा पुलिस ने की बड़ी कार्रवाई। 5 अप्रैल को एसपी राकेश रंजन को मिली गुप्त सूचना के आधार पर शातिर अपराधी कैलू पासवान का राइट हैंड लक्ष्मण पासवान समेत गिरोह के चार अपराधी डकैती की योजना बनाते रंगे हाथ गिरफ्तार हुए। चतरा एसडीपीओ अविनाश कुमार के नेतृत्व में गठित हटरगंज थाना पुलिस की स्पेशल टीम ने कार्रवाई की। थाना क्षेत्र के खुटेरा सुगमी कच्ची सड़क के पास चार अपराधकर्मी को रंगे हाथ देसी कट्टा एवं देसी पिस्टल के साथ दबोच लिया गया। इस तरह की कार्रवाई से कल्लू पासवान के मनसों पर पानी फिर गया। गिरफ्तार अपराधी कर्मियों के पास से एक लोडेड देसी कट्टा, एक देसी पिस्टल, 315 बोरों का दो जिंदा कारतूस, सात दशमलव छह दो एम एम का एक जिंदा कारतूस, विभिन्न कंपनियों के तीन MOBILE फोन, झारखंड बिहार के अलग अलग जिलों से लूटे गए चार मोटरसाइकिल, गोली का फायर किया तीन खोखा व पैंतालीस सौ रुपए का नगद बरामद किया गया। गिरफ्तार अपराधी कर्मियों में लक्ष्मण पासवान थाना डोभी जिला गया बिहार का रहने वाला है और अमित सिंह उर्फ टुनटुन सिंह, सिंटू पासवान उर्फ गौरा, बिक्की पासवान उर्फ नगू थाना हटरगंज जिला चतरा के रहने वाले हैं। एसडीपीओ अविनाश कुमार ने की पुष्टि। दो दिन पूर्व गिरोह के अपराधियों ने Social Media के माध्यम से कार्रवाई करने पर पुलिस को गंभीर परिणाम भुगतने की चेतावनी दी थी। झारखंड बिहार में सीमावर्ती इलाकों में देते थे लूट की घटना को अंजाम। अभियान में प्रशिक्षु डीएसपी धनंजय राम, पुलिस निरीक्षक प्रमोद पांडे व थाना प्रभारी सचिन दास समेत पुलिस पदाधिकारी और सशस्त्र बल के जवान शामिल थे।
इसके अलावे इन लोगों पे जब तहकीकात किया गया तो लगभग बिहार और झारखंड से कुल पंद्रह कांड इन लोगों पे दर्ज है और अधिकतर जो कांड है या तो किडनैपिंग के हैं या लूट के हैं या डकैती के हैं। तो इस तरह से इन लोगों को हम लोग सलाखों के पीछे भेजने का काम कर रहे हैं। ये बिहार और झारखंड बॉर्डर हमारा जो सटा हुआ है या जो लगता है कह सकते हैं, तो वहाँ पर ये बहुत बड़ी सफलता है। वहाँ काफ़ी इससे परेशानी हो रही थी लोगों को, बिहार में भी लोग परेशान थे और झारखंड में भी काफ़ी परेशानी कर रहे थे ये लोग, इसलिए ये बहुत बड़ी सफलता है। इस गैंग में कुल दस बारह सदस्य हैं, मुख्य मुख्य सदस्य गिरफ्तार हो गए हैं और हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि बहुत जल्द चतरा पुलिस बाकी बचे सदस्यों को भी गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेजने का काम करेंगे।